क्या आप ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जहां आप और आपकी पत्नी के बीच या आप और आपके पति के बीच, प्रेमी और प्रेमिका अगर आप हैं, चाहे आप स्त्री हो चाहे पुरुष, आप दोनों के बीच रिश्तों में दरार इतनी बढ़ गई है, नोक झोंक इतनी बढ़ गई है कि पूरी जिंदगी कड़वाहट से भर गई है और अब एक पल भी बिताना मुश्किल लग रहा है। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुने। आज मैं यही बताने वाला हूं इस वीडियो में कि किन ग्रहों के कारण आपकी जिंदगी में कड़वाहट भरती है एक दूसरे के प्रति और क्या उपाय करके आप अपना जीवन सुखमय बना सकते हैं, अपनी जिंदगी को फिर से पटरी पर ला सकते हैं। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। नमस्कार, मैं ज्योतिषी आर.एच. Soni पिछले 40 वर्षों से यंत्र मंत्र तंत्र रत्न दान दक्षिणा पूजा पाठ होम हवन जप तप और रुद्राक्ष के द्वारा लोगों की समस्याओं का समाधान करता आ रहा हूं। शादी एक बहुत ही पवित्र रिश्ता है जो पति पत्नी के बीच प्यार, विश्वास और एक दूसरे के प्रति समर्पण पर चलता है। वहीं अगर एक दूसरे के बीच किसी प्रकार की नकारात्मकता आ जाती है तो इस पवित्र रिश्ते में मनमुटाव, कड़वाहट और खींचतान बढ़ जाती है और धीरे धीरे ये कड़वाहट इतनी बढ़ जाती है कि दोनों के बीच एक दरार सी पैदा हो जाती है और धीरे धीरे ये पवित्र रिश्ता टूटने की कगार पर पहुंच जाता है। ऐसे में किसी रिश्ते को बहुत दूर तक खींचना ठीक नहीं होता है। आपको चाहिए कि अगर आप इस दौर से गुजर रहे हैं तो सही समय पर सही उपाय करके आप इस रिश्ते को टूटने से बचा सकते हैं और आपकी जिंदगी फिर एक बार खुशहाल हो सकती है। अब मैं आपको बताऊंगा किन कारणों से पति पत्नी के बीच या प्रेमी प्रेमिका के बीच रिश्तों में दरार आ जाती है। जन्म कुंडली को देख करके ये बताया जा सकता है कि किस समय रिश्तों में कड़वाहट पैदा हो सकती है, उसका संकेत मिलता है, सिग्नल मिलता है। तो आप अगर एक अच्छा रिश्ता चाहते हो तो दरार आने से पहले भी उसको समझ करके उसका उपाय किया जा सकता है, समझा जा सकता है। जैसे किसी भी स्त्री हो या पुरुष, उसका सातवां घर देख करके ये बताया जा सकता है कि इनका रिश्ता कैसा होगा। सातवें घर का जो मालिक होता है, अगर पुरुष की पत्रिका है तो उसके सातवें घर में उसकी पत्नी का देखा जाएगा और स्त्री की पत्रिका है तो सातवें घर से पति का देखा जाएगा। तो उसका स्वभाव कैसा होगा, उसका व्यक्तित्व कैसा होगा, उसके अंदर बेचैनी होगी नहीं होगी, आपके प्रति वो शक्की स्वभाव का होगा कि प्रेमी स्वभाव का होगा, ये सब कुछ उस सातवें घर से बताया जाता है। तो सातवें घर का ग्रह किसी पाप ग्रह के साथ बैठा हो, छठवें, आठवें, 12वें बैठ गया हो या सातवें घर में ही पाप ग्रह बैठ गया हो तो भी स्थिति बहुत ही नाजुक दौर से गुजरती है और मैं बता दूं कि अगर सातवें घर का मालिक आठवें और 12वें में बैठ गया हो तो रिश्ते को टूटने से बहुत ही मुश्किल से बचाया जा सकता है। तो उस समय में रिश्ते को टूटने से पहले अगर कुंडली का विश्लेषण कर लिया जाए तो ये पता चल सकता है कि कब उस ग्रह की दशा आएगी, क्योंकि सप्तमेश की जब दशा चलती है, सप्तमेश को मार्केश भी कहा जाता है, और उस मार्केश में अगर अष्टमेश की या द्वादशेश की या षष्ठेश की दशा चल रही हो, अंतर्दशा चल रही हो, सूक्ष्म दशा चल रही हो, तो फिर ये लक्षण जाहिर होते हैं कि ऐसे समय में एक दूसरे के बीच मनमुटाव चलता है। लेकिन ऐसे समय में ही अगर आप चाहते हैं कि हमारे बीच मनमुटाव जो बढ़ रहा है ये खत्म हो जाए, या मनमुटाव को आप समझ रहे हैं कि मनमुटाव पैदा हो रहा है, धीरे धीरे ऐसे लग रहा है कि हमारे दोनों के बीच में रिश्तों में कड़वाहट आ रही है, तो आपको जरूर जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा लेना चाहिए। और यदि जन्म कुंडली नहीं है तो भी उसका विश्लेषण करवा के आप अपनी परिस्थितियों को ज्योतिषी, विद्वान ज्योतिषी के सामने रखें। उस परिस्थिति को देख करके विद्वान ज्योतिषी आपको ये बता सकता है कि आप कौन से ग्रह आपका खराब होगा, क्योंकि उस तरह के वाणी में कड़वाहट आती है, किसी के रिश्ते में शक पैदा होने के कारण कड़वाहट आती है, लेन देन के कारण कड़वाहट आती है। तो कड़वाहट आने के कई कारण होते हैं। तो कारण देख करके ग्रहों की स्थिति का अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस ग्रह के कारण ये कड़वाहट पैदा हुई होगी और मनमुटाव हो रहा है, दरार आ रही है, तो उस दरार को कैसे भरा जा सकता है, रिश्तों को कैसे खुशहाल बनाया जा सकता है। अब मैं कुछ महत्वपूर्ण उपाय बता रहा हूं जिसे करके आप अपने रिश्तों को बचा सकते हैं। लेकिन जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना आवश्यक होता है, क्योंकि उससे क्लियर पता चल जाता है कि किस ग्रह के कारण ये मनमुटाव पैदा हुआ या आपसी रिश्तों में दरार आ रही है। सबसे पहला उपाय यह है कि पान का पत्ता लीजिए, पान के पत्ते पर 5 हल्दी की गांठें रखिए। पांचों हल्दी की गांठ रख करके पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिका हो तो दोनों उसको हाथ लगाएं। यह कोई भी कर सकता है उपाय, पुरुष भी कर सकता है या स्त्री कर सकती है, लेकिन वहां उपस्थित दोनों का होना जरूरी है। फिर दोनों हाथ लगा करके अगर एक व्यक्ति जा सकता है तो ठीक, नहीं तो दूसरा व्यक्ति भी जाए, दोनों साथ में चले जाएं। किसी शिव मंदिर में ले जा करके ये शिव मंदिर के बाहर जो नंदी होते हैं उनके सामने ये रखना है। फिर उसके बाद शिव जी का दर्शन करना है, शिव जी को जल चढ़ाना है, फूल चढ़ाना है, चावल चढ़ाना, वहां कपूर जलाइए और अपने मन की प्रार्थना करिए। इस प्रकार से 5 गुरुवार अगर ये उपाय पति पत्नी मिलकर के, प्रेमी प्रेमिका मिलकर के कर देते हैं तो अति उत्तम होगा और फिर से रिश्तों में कड़वाहट खत्म होकर के खुशहाली पैदा होगी। और दूसरा उपाय यह है कि अगर पति पत्नी से दूर रहता हो, प्रेमी प्रेमिका से नाराज होकर के दूर रहता हो, या पति पत्नी एक दूसरे से नाराज होकर के दूर रहते हो, तो मैं उनके लिए भी उपाय बताता हूं, चाहे ये पुरुष करे या स्त्री करे। सबसे पहला काम करना है कि 5 लवंग लेना है। पांचों लवंग लेकर के अगर पुरुष कर रहा है तो स्त्री का नाम ले अपनी, प्रेमी कर रहा है तो प्रेमिका का नाम ले, और प्रेमिका कर रही या स्त्री कर रही तो अपने प्रेमी या पति का नाम ले ले। तो उस पांचों लवंग पर पति का नाम लेकर के एक दूसरे हाथ से लवंग को ढक लेना है और अपने मन की इच्छा कहते हुए प्रकृति को प्रणाम करना है कि हे प्रकृति के देवता, जो इस सृष्टि का संचालन कर रहे हैं, वह मेरे बीच के जो रिश्ते हैं वो खराब हो चुके हैं, उन्हें ठीक करने के लिए आप मेरे ऊपर अपने आशीर्वाद को बरसाएं। यह कहकर कि वह लवंग किसी पवित्र पेड़ के नीचे, अगर घर में तुलसी का पेड़ है तो उनके नीचे रख दें, पीपल पेड़ के नीचे रख दें, वड़ के पेड़ के नीचे रख दें, या औदुम्बर या गूलर के पेड़ के नीचे रख दें। यह ऐसे जगह पे रखना है जहां किसी का पांव न पड़े। तो घर के बाहर भी रख सकते हैं, घर के अंदर किसी वृक्ष के नीचे रख सकते हैं, गमले में भी रख सकते हैं। यह उपाय अगर आप नित्य शुक्रवार से शुरू करके लगातार 11 दिन करते हैं तो इस उपाय को करने से दूर रहता हुआ प्रेमी हो या प्रेमिका, पुरुष हो या स्त्री, एक दूसरे के बीच जो रिश्तों में दरार आई है वो खत्म होगी और दोनों एक दूसरे से फिर मिलने लगेंगे। जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाने के लिए या मुझसे व्यक्तिगत रूप से संपर्क करने के लिए इस वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें तथा इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आपके किसी भी प्रकार के विचार हों तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके आप भेज दें ताकि मैं उस पर वीडियो बना करके आपको भेज सकूं। नमस्कार, धन्यवाद।